नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ राजप्रीत कौर। लोकसभा चुनाव से पहले जाँच एजेंसियों का ताबड़तोड़ एक्शन जारी है। अब ईडी ने एक ऐसे मामले में खुलासा किया है जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएँगे। लेकिन अब ईडी के खुलासे से पूरी तरह से विपक्षी पार्टियाँ बैकफुट पर आ गई हैं। तो चलिए आपको भी बताते हैं कि आखिर क्या है पूरा मामला जिसमें बड़े नेता के नाम पर ईडी ने किया है बड़ा खुलासा। चीनी वीजा से Money laundering मामले में तमिलनाडु के शिवगंगा से सांसद Karti Chidambaram के खिलाफ जाँच एजेंसी ईडी ने बड़ा खुलासा किया है। प्रवर्तन निदेशालय ने बताया है कि चीनी नागरिकों को वीजा दिलाने के लिए Congress सांसद ने 50 लाख रुपए घूस लिया। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने ईडी की चार्जशीट पर संज्ञान लेते हुए Karti Chidambaram और अन्य को समन जारी कर 15 अप्रैल को कोर्ट में पेश होने का निर्देश दिया। ईडी ने साल 2011 में दो चीनी नागरिकों को वीजा जारी करने से संबंधित घोटाले में आरोपियों के खिलाफ धन शोधन का मामला दर्ज किया है। घोटाले के समय कार्ति के पिता पी चिदम्बरम केंद्रीय गृह मंत्री थे। चीनी नागरिकों को वीजा दिलाने के लिए Karti Chidambaram ने अपने एक करीबी सहयोगी के माध्यम से घूस की ये रकम ली थी। Karti Chidambaram के खिलाफ ईडी का ये तीसरा मामला है। इससे पहले उनके खिलाफ आईएनएक्स मीडिया और एयरसेल मैक्सिस मामले में Money laundering की जाँच चल रही है।
Karti Chidambaram के साथ ही उनके पूर्व चार्टर्ड अकाउंटेंट एस भास्कर और कुछ कंपनियों के प्रतिनिधियों सहित छह अन्य को 15 अप्रैल को अदालत में पेश होने को कहा गया है। आरोपियों में Padam Dugar, Vikas Makharia, Mansoor Siddiqui, Dugar housing limited, Advantage Strategic Consulting Private Limited और तलवंडी साबो पावर लिमिटेड भी शामिल है।
ईडी ने बताया कि एक फर्जी कैश लेन देन के जरिए इस घूस की रकम को स्वीकार किया गया। एक फर्जी कंपनी के माध्यम से ये पैसा लिया गया जिसमें Karti Chidambaram डायरेक्टर के पद पर थे। उस कंपनी पर उसका प्रभावी नियंत्रण था। बावन साल के Karti Chidambaram यूपीए सरकार में गृह और वित्त जैसे महत्वपूर्ण मंत्रालय संभाल चुके पी चिदम्बरम के बेटे हैं। जाँच एजेंसी ने इस केस में कई बार Karti Chidambaram का बयान दर्ज किया है। वो एयरटेल मैक्सिस केस में भी आरोपित हैं। ईडी की तरफ से Karti Chidambaram पर यह मामला सीबीआई की एफआईआर पर आधारित है। सीबीआई की एफआईआर के मुताबिक ये जाँच वेदांता समूह की company Talwandi Sabo power limited TSPL के एक शीर्ष अधिकारी की ओर से Karti Chidambaram और S. Bhaskararaman को रिश्वत के रूप में 50 लाख रुपए दिए जाने के आरोपों से संबंधित है। कंपनी पंजाब में एक पावर प्लांट स्थापित कर रही थी। सीबीआई के मुताबिक पावर प्रोजेक्ट स्थापित करने का काम एक चीनी कंपनी की ओर से किया जा रहा था और तय समय से पीछे चल रहा था। एफआईआर के मुताबिक टीएसपीएल के एक अधिकारी ने दो चीनी श्रमिकों के लिए प्रोजेक्ट वीजा फिर से जारी करने की मांग की थी।
जिसके लिए कथित तौर पर 50 लाख रुपए का लेन देन किया गया था। आईएनएक्स मीडिया और एयरसेल मैक्सिस मामलों की जांच के साथ Karti Chidambaram के खिलाफ ईडी की ये तीसरी Money laundering जांच है। अब उनके खिलाफ ईडी ने चार्जशीट दायर की है। इनमें Advance Strategic Consulting Private Limited और Karti Chidambaram के करीबी अकाउंटेंट भास्कर रमन के अलावा पावर प्लांट स्थापित कर रही कंपनी तलवंडी साबो प्राइवेट लिमिटेड का भी नाम है। चीनी कंपनी ने Karti Chidambaram से मदद मांगी थी। उस वक्त उनके पिता केंद्र गृह मंत्री थे। फर्जी सेवाओं के लिए लेन देन की एंट्री दर्ज की गई और घूस की रकम इसी माध्यम से ली गई। उसके बाद भास्कर रमन ने इसे Karti Chidambaram के नियंत्रण वाली कंपनी में इन्वेस्ट किया। निवेश की गई ये धनराशि बाद में बढ़कर एक दशमलव पांच नौ करोड़ रुपए हो गई। करोड़ों रुपए के घोटाले में आरोपित वरिष्ठ Congress नेता और यूपीए सरकार में वित्त मंत्री रह चुके पी चिदम्बरम के खिलाफ शिकंजा कस गया है। प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने एयरसेल मैक्सिस केस में चिदम्बरम के खिलाफ पटियाला हाउस कोर्ट में सप्लीमेंट्री चार्जशीट फाइल कर दी है। इस मामले में कुल मिलाकर नौ आरोपी बनाए गए हैं। अहम बात यह है कि आरोपियों की सूची में पी चिदम्बरम का नाम सबसे ऊपर है।
पटियाला हाउस कोर्ट में इस पर सुनवाई 26 नवंबर को होगी। गौरतलब है कि चिदम्बरम के बेटे Karti Chidambaram द्वारा साल 2006 में एयरसेल मैक्सिस डील के तहत विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड एफआईपीबी की मंजूरी मिलने के मामले की जांच सीबीआई और ईडी कर रही है। उस समय पी चिदम्बरम यूपीए सरकार में वित्त मंत्री थे। उन पर आरोप है कि उन्होंने एयरसेल मैक्सिस को एफडीआई की सिफारिशों के लिए आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी को नजरअंदाज कर दिया था और अपने पद का दुरुपयोग करते हुए फायदा पहुंचाया था।
प्रवर्तन निदेशालय के मुताबिक एयरसेल मैक्सिस डील में तत्कालीन वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कैबिनेट कमेटी की अनुमति के बिना ही मंजूरी दी थी, जबकि ये डील 3,500 करोड़ रुपए की थी। यूपीए शासन के 10 सालों के शासन में पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम पर अपने पद का दुरुपयोग कर दोनों हाथों से देश को लूटने का आरोप है। हाल ही में उनके बेटे Karti Chidambaram ने खुलासा किया है कि दुनिया भर में उनकी 6 लाख करोड़ के अधिक की संपत्ति है। अब जरा आपको बताते हैं कि चिदम्बरम एंड फैमिली के घोटाले की लिस्ट। Congress के वरिष्ठ नेता पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम और उनके परिवार ने गैर कानूनी तरीके से अकूत दौलत कमाई है। दुनिया भर में चिदम्बरम परिवार की हजारों करोड़ नहीं बल्कि लाखों करोड़ रुपए की संपत्ति फैली हुई है। जी हां, पहले इस तरह से सिर्फ आरोप लगते थे, लेकिन अब पी चिदम्बरम के बेटे Karti Chidambaram ने खुद ये बात कबूली है। Karti Chidambaram ने एक व्हाट्सएप चैट के दौरान ये खुलासा किया है कि उसकी 6 लाख करोड़ रुपए से भी अधिक की संपत्ति पूरी दुनिया में फैली हुई है।
इतना ही नहीं, उसने ये भी बताया कि इस संपत्ति की वजह से दुनिया के ज्यादातर देशों में वीजा की जरूरत तक नहीं होती। वो अपनी इच्छा के मुताबिक जब चाहे दुनिया के किसी भी देश में जा सकते हैं और वहां रह भी सकते हैं। Karti Chidambaram ने जो दावा किया है कि उसके मुताबिक एशिया के सबसे बड़े अमीर मुकेश अंबानी से भी अधिक संपत्ति चिदम्बरम परिवार के पास है। जाहिर है कि इनकम टैक्स की घोषणा में इस अकूत दौलत का खुलासा चिदम्बरम एंड फैमिली ने नहीं किया है, इसलिए आरोप लगाए जा रहे हैं कि ये सारा काला धन है जो दशकों से लूट कर चिदम्बरम एंड फैमिली ने जमा किया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस व्हाट्सएप चैट में Karti Chidambaram लिखते हैं,
मुझे पासपोर्ट की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि मेरे पास 6 लाख करोड़ रुपए की संपत्ति है जो मुझे ग्लोबल एचएनआई की श्रेणी प्रदान करता है। मैं अपनी इच्छा के अनुरूप दुनिया के अधिकांश देशों में जा सकता हूं और वहां रह भी सकता हूं।
Karti Chidambaram के खुलासे पर www.pgurus.com ने विश्लेषण किया है और पी चिदम्बरम द्वारा जुटाई गई संपत्ति का आकलन किया है। पी गुरु के मुताबिक पी चिदम्बरम ने स्टॉक मार्केट घोटाला, बेनामी संपत्ति, विदेशी खाते और लोन मंजूरी के बदले कमीशन से ये अकूत दौलत एकत्र की है। आरोप है कि इन्हीं चार स्रोतों से चिदम्बरम ने इतनी अकूत संपत्ति बनाई है। पी गुरु ने कहा कि जिस प्रकार देश के बड़े से बड़े घोटाले में पी चिदम्बरम और उनका परिवार शामिल है और जितने घोटाले की राशि सामने आई है, अगर उसे जोड़ दिया जाए तो निश्चित रूप से Karti Chidambaram का दावा सही बैठता है। कहा जाता है कि लोकतंत्र लोकलाज से चलता है, लेकिन केंद्र में यूपीए सरकार के दौरान भ्रष्ट कार्य संस्कृति ने अपनी जड़ें जमा ली है। लोकलाज को ताक पर रखकर लूट तंत्र का बोलबाला हो गया था। कोयला घोटाला, टू जी घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला जैसे महाघोटालों की लंबी लिस्ट है। दरअसल सत्ता के दम में कांग्रेसियों ने सिर्फ यही सीखा कि अमीर पूंजीपतियों के साथ मिलकर देश के संसाधनों को कैसे लूटा जाए। यूपीए सरकार में वित्त मंत्री रहते हुए पी चिदम्बरम ने फर्जीवाड़ों और घोटालों के जो खेल किए हैं उसके लगातार खुलासे होते रहे हैं। 11 मई को आयकर विभाग ने पी चिदम्बरम के परिवार के तीन सदस्यों के खिलाफ काला धन कानून के तहत चार चार्जशीट दायर की है। ये चार्जशीट चिदम्बरम की पत्नी नीलनी, बेटे कार्ति और बहू श्रीनिधि के खिलाफ है। दरअसल पूर्व वित्त मंत्री अनेकों घोटाले के सूत्रधार रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जानकारी होने के बावजूद ऐसे कई काम किए हैं जो देश के खजाने को नुकसान पहुंचाने वाले हैं। आयकर विभाग की चार्जशीट के अनुसार पी चिदम्बरम एंड फैमिली ने अपने निवेश की जानकारी टैक्स अधिकारियों को नहीं दी थी। चिदम्बरम के बेटे कार्ति के सह स्वामित्व वाली कंपनी चेस ग्लोबल एडवाइजरी ने भी इस बारे में नहीं बताया, जो नियमों का उल्लंघन है। गौरतलब है कि चिदम्बरम के परिवार के इन सदस्यों की यूनाइटेड किंगडम के कैम्ब्रिज में 5.37 करोड़ की संपत्ति है। ब्रिटेन में ही 80 लाख की एक और संपत्ति है। वहीं अमेरिका में 3.28 करोड़ रुपए की अचल संपत्ति भी है।
आयकर विभाग के मुताबिक चिदम्बरम और उनके परिवार ने 14 दशकों में 3 अरब डॉलर यानी लगभग बीस हजार करोड़ रुपए की संपत्ति गैर कानूनी तरीके से कमाई है। इसके अलावा विदेशी बैंकों में कुल 21 अकाउंट का भी अब तक पता चल चुका है। गौरतलब है कि चिदम्बरम एंड फैमिली की लूट का पता तब चला था जब दिसंबर 2015 में एयरसेल मैक्सिस घोटाले में छापामारी हुई थी। तब उनकी बेनामी संपत्तियों से जुड़े कई दस्तावेज पकड़े गए थे। चिदम्बरम और उनके परिवार पर करीब 9 करोड़ रुपए की विदेशी संपत्ति का खुलासा न करने को लेकर ये चार्जशीट दाखिल की गई है। ये chargesheet imposition of tax act 2015 के तहत चेन्नई की स्पेशल कोर्ट में फाइल की गई है। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने चिदम्बरम के लूट तंत्र की तुलना पाकिस्तान के पूर्व पीएम नवाज शरीफ के घोटाले से की है। गौरतलब है कि नवाज शरीफ को विदेशी संपत्ति के मामले में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पद से हाथ धोना पड़ा है। वैसे आपका इस पर क्या मानना है, कमेंट कर हमें अपनी राय जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।